Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि गोल गले में बैन कैसे लगाई जाती है, यानी कि कॉलर कैसे लगाया जाता है। दोस्तों, वैसे तो कॉलर लगाने के बहुत सारे अलग अलग तरह के गले होते हैं, अलग अलग तरह के डिज़ाइन होते हैं, और जो मैं कॉलर आज की वीडियो में आपको सिखाने जा रहा हूँ दोस्तों, इसे हम bethihuicollar भी बोलते हैं और इसे हम chaineas collar भी बोलते हैं। तो दोस्तों, कैसे बनता है ये कॉलर, आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो, सीख लेते हैं कुछ नया। तो ये है मेरे पास एक रफली सूट, ये पूरा कोई सूट नहीं है, केवल आपको समझाने के लिए मैंने इसमें आगे और पीछे का एक पार्ट काटा। ये है आगे का हिस्सा और ये है पीछे का हिस्सा। दोस्तों, कॉलर वाले सूट की कटिंग कैसे होती है वो भी आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगा। थोड़ा सा डिफरेंट होता है ये, इसका जो तीरा थोड़ा बड़ा होता है। लेकिन दोस्तों, एक चीज़ का हमेशा याद रखना, पीछे से का जो हिस्सा होता है थोड़ा बड़ा ही होता है, चाहे सूट कॉलर वाला हो चाहे बिना कॉलर का हो। तो सबसे पहले हम इसका आगे वाला हिस्सा उठाएंगे, ये देखिए। अब इसमें हम बनाने जा रहे हैं बिल्कुल गोल गले का कॉलर। तो उसके लिए करना क्या है दोस्तों, आप ये देखिए, आपको लेना है इधर से तीन इंच, तीन इंच इधर से और तीन इंच आपको लेना है इधर से, और इस तरह से इसको बिल्कुल सीधा कर लें, ये देखिए। और उसके बाद आपको लगाना है एक एरो का निशान और यहाँ से कर देनी है बिल्कुल गुलाई में कटिंग, ये देखिए इस तरह से गुलाई में कटिंग करनी है। कैसे होगी कटिंग ये देखें। और इसके बाद दोस्तों आपको इस जगह से यहाँ तक लगभग सात इंच तक आपको कटिंग करनी है, ये देखिए इस तरह से। सात की आप साढ़े सात भी कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब दोस्तों, जब इस तरह से कटिंग हो जाती है तो ये तो इसका आगे का हिस्सा है और ये है इसका पीछे वाला हिस्सा। पीछे वाले हिस्से में आपने कटिंग बिल्कुल नहीं करनी। अब जब ये आपका सूट का जो फ्रंट वाला पार्ट है, ये देखिए दोस्तों, इसकी मैंने कटिंग कर ली है। अब आपको लेना है एक इतना सा टुकड़ा लेना है कपड़े का, और इस टुकड़े को दोस्तों आपने बिल्कुल सेंटर में इस तरह से निशान लगाना है और एक पट्टी लगानी है इस पट्टी को कवर करने के लिए। जो मैंने बीच में कट लगाया है, ये देखिए, बिल्कुल सेंटर में इसको यूँ रखना है और आपको लगानी है सिलाई। आपको जो सिलाई लगानी है दोस्तों, इस जगह सिलाई स्टार्ट करनी है और इस सिलाई को इसका कॉर्नर बनाते हुए इस तरह सिलाई को निकालना है। सिलाई लगाते समय आपको ध्यान रखना है कि इस सूट को आपने रखना है उल्टा। ये देखिए, इस उल्टी तरफ मैंने निशान लगा रखे हैं, इधर भी लगा देता हूँ मैं। और अब यहाँ से आपको सिलाई लगानी है इस तरह से। और सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर मैं आपको बताता हूँ इसका अगला प्रोसीजर क्या है। पट्टी रख के दोस्तों सिलाई मैंने लगा दी है, आपको इधर से दिखा देता हूँ मैं। ये देखिए, ये जो पट्टी मैंने नीचे रखी थी और ये इसमें लगाई थी सिलाई। सिलाई लगाते समय आपको यहाँ पर एक कॉर्नर बनाना है, जैसे कि इसको देखो, इस कॉर्नर को मैं यूँ ला के यूँ सिलाई को निकाला है मैंने। इसको बिल्कुल सीधा यूँ नहीं करना, एक कॉर्नर बनाना है। जैसे कि ये देखिए कॉर्नर मैंने इसमें बनाया हुआ है। अब दोस्तों ये जो एक्स्ट्रा पट्टी काफ़ी बड़ी, इसको थोड़ी सी कटिंग कर लें। अब बिल्कुल बीचों बीच आपको इस तरह से कटिंग करनी है। कटिंग करने के बाद अब ये जो पट्टी है दोस्तों, इस पट्टी पर थोड़ा सा नाखून से प्रेस करें इस तरह से, और ये देखिए ये जो पट्टी आपकी इस तरह से अंदर की तरफ चली जाएगी।
और यहाँ पर आपका कॉर्नर बन जाएगा। और चाहें तो आप दोस्तों इसके ऊपर किनारे की सिलाई लगा सकते हो। यहाँ पर बिल्कुल किनारे की सिलाई लगानी है आपको। किनारे की सिलाई लगाने के बाद फ्रेंड्स ये जो पट्टी आपके अंदर की तरफ चली जाती है, ये देखिए थोड़ा नाखून मार के इसको सीधा कर लें। फिर आप इसमें कच्ची सिलाई लगा सकते हो इस तरह से, जिससे कि यहाँ पर आप आराम से तुरपाई कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे सिलाई लगाएंगे और फिर कच्ची सिलाई लगाएंगे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा अगला प्रोसीजर क्या है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो किनारे की सिलाई मैंने लगा ली है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ, और इसके बगल में मैंने एक सिलाई लगाई है कच्ची सिलाई। इसको मैं आपको अंदर से दिखाता हूँ इस तरह से। ये जो कच्ची सिलाई है दोस्तों, ये वाली सेकंड वाली, ये बाद में हम उधेड़ देंगे यहाँ पे तुरपाई करने के बाद। अब दोस्तों जब इस तरह से आपकी आगे वाली पट्टी बन जाती है तो समझ लो आगे से गला तैयार है। अब यह है इसका पीछे वाला पार्ट, ये देखिए बिल्कुल आसान है करना, कुछ नहीं, आपको इस तरह से इसको रखना है और ये इसका शोल्डर आपको जोड़ना है ऐसे। शोल्डर जोड़ते समय आपको जो सिलाई लगानी है दोस्तों, यहाँ से सिलाई शुरू करनी है इस तरह से, और इसी तरह से इधर से आपको सिलाई शुरू करनी है। शोल्डर से इधर से आपका मिलना चाहिए बिल्कुल, और इस तरह से आपको लगानी है सिलाई। ये सिलाई लगाने के बाद दोस्तों फिर हम इसकी काटेंगे जो उसकी बैन है या फिर जिसे हम Round Collar बोलते हैं, वो कैसे कटिंग होगा। पहले ये सीधी सिलाई लगा लेते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ कैसे कॉलर कटिंग होगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए तीरे की जो सिलाई थी, तीरे वाली सिलाई या फिर शोल्डर वाली सिलाई, वो मैंने लगा ली है। अब इसकी जो कॉलर काटनी, कॉलर काटना है बिल्कुल आसान तरीका दोस्तों। ये मेरे पास पेस्टिंग है, पेस्टिंग बोला जाता है जिसे हम आराम से प्रेस से चिपका के इसको बहुत बढ़िया तरीके से दोस्तों ये बनता है और फिनिशिंग से गला बनता है। अगर आपके पास पेस्टिंग ना हो तो आप बुकरम से भी गला बना सकते हो, लेकिन दोस्तों फिनिशिंग जो आती है वो पेस्टिंग से आती है। ये देखिए पेस्टिंग है, और पेस्टिंग को इस तरह से आपको करना है फोल्ड। ये देखिए इसको मैंने फोल्ड कर लिया है। अब दोस्तों इधर से पेस्टिंग बंद है। अब इसी तरह से आपको ये देखिए इसको उठाना है कॉलर सूट को, और ये जो इसका पीछे वाला भाग है दोस्तों इसको आपने इस तरह से रखना है। आप ध्यान से देख लें इस चीज़ को कैसे इसकी कटिंग करनी है। इसको रखना है बिल्कुल सीधा ऐसे। ये पीछे वाला भाग है इसका, यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको बिल्कुल सीधा एक निशान लगाना है, जैसा कि मैं लगा के दिखाऊंगा आपको। ये देखिए ये बिल्कुल सीधा निशान है यहाँ तक। और उसके बाद दोस्तों ये देखिए ये इसका आगे वाला, यहाँ से जो मैंने ये ढाई इंच वाला कपड़ा काटा था मैंने, दो ढाई इंच का तीन इंच का, आप चाहे कितना भी काट सकते हो, ये डिपेंड करता है गर्दन के हिसाब से। अगर किसी की गर्दन ज़्यादा मोटी हो तो तीन इंच काटें, अगर गर्दन मीडियम साइज़ की हो तो आप ढाई इंच काट सकते हो। तो जैसे ये कपड़ा काटा था तो यहाँ तक तो यहाँ तक तो बिल्कुल सीधा लेकर आना है। और उसके बाद ये देखिए ये जो शेप आ रही है इसकी राउंड में, इस शेप के अकॉर्डिंग आपको इसको रखना है कपड़े को, और यहाँ से इसकी कर देनी है गोलाई इस तरह से। तो दोस्तों ये देखिए इस तरह से यहाँ तक सीधा जो पीछे वाला गला है और आगे से जो गोलाई आ रही है, गोलाई के हिसाब से इसको आपने इस तरह गोलाई गोल गोल घुमा लेना है। और अब इसके बाद आपको एक निशान लगाना है इधर, ये देखिए जैसे मैं निशान लगा रहा हूँ और इसको सीधा इस तरह से रख लें। ये दोस्तों ये जो बैन की चौड़ाई होती है ये ज़्यादा चौड़ी हम नहीं रखते, ज़्यादा से ज़्यादा इसकी जो चौड़ाई होती है ये होती है लगभग एक इंच या फिर सवा इंच। अब दोस्तों जो मैंने मार्क कर रहे हैं इस मार्क के अकॉर्डिंग मैं करूँगा कटिंग। इस तरह से दोस्तों आप जो है बैन की कटिंग कर सकते हो। अब इसको एक बार दोबारा नाप लें आप, कहाँ तक ये बिल्कुल फिक्स आ रहा है। ये देखिए ये पीछे का गला है और ये इसकी गोलाई के हिसाब से हमने बैन जो है बिल्कुल फिक्स काटनी है। इसको यूँ रखना है और इसकी गोलाई देखें कहाँ पर आ रही है। इसकी गोलाई आ रही है दोस्तों बिल्कुल फिक्स, ये एकदम गोलाई आ रही है। ये देखिए आप देख सकते हो। इस तरह से इसको रखना है और ये देखिए ये जो मैंने निशान लगाया था इस निशान तक ही आपको इसको रखना है। ये थोड़ा सा मैंने इसको एक्स्ट्रा काटा था यहाँ से, ये एक्स्ट्रा मैंने इसलिए काटा था क्योंकि दोस्तों अगर थोड़ा एक्स्ट्रा कट जाता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कम नहीं होना चाहिए। अब ये जो निशान है मेरा, अब इस निशान को आपने हल्की सी यहाँ से करनी है गोलाई ऐसे। ये देखें अब ये मैं गोलाई करूँगा ऐसे इस तरह से, और अगर कहीं से छोटा बड़ा आपको लग रहा हो तो इसको बिल्कुल बराबर कर लें। अब फ्रेंड्स आपको दिखाता हूँ इस बैन का लुक। ये देखिए इस तरह से जो है ये हमारी बैन कट चुकी है। अब इस बैन को लगाना कैसे है ये मैं आपको बताऊंगा मशीन पर। तो दोस्तों मशीन पर जाने से पहले इसको हमको करना होगा प्रेस। प्रेस करने के लिए क्या करना होगा वो भी आपको मैं बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये जो पेस्टिंग मैंने काटी है, बैन जो मैंने काटी है, इसमें क्या एक तरफ तो होती है शाइनिंग, आपको जब भी चिपकानी तो शाइनिंग वाला हिस्से को रखना नीचे की तरफ ऐसे, और ऊपर से लगा देनी आपको प्रेस। ये देखिए जैसे मैं लगा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स इस तरह जब आप प्रेस कर लेते हो तो बिल्कुल इसके साथ ही चिपक जाता है। अब आपको करना क्या है फ्रेंड्स, ये देखिए जब आप इस तरह से इस पेस्टिंग को चिपका लेते हो उसके बाद आपको इसमें दो चीज़ें देखनी है, एक तरफ तो ये वाली गोलाई है और एक तरफ ये वाली गोलाई है। आपको इस तरफ से करनी है कटिंग। ये देखिए जैसे मैं कटिंग कर रहा हूँ। तो फ्रेंड्स जब आप इस तरह से कटिंग कर लेते हो अब आप इस कपड़े को इस तरह से प्रेस की मदद से फोल्ड कर लें। ये देखिए फ्रेंड्स ये देखिए इसकी प्रेस मैंने अच्छी तरह से कर ली है। जो साइड का कपड़ा था उसको भी अच्छी तरह से मैंने प्रेस से दबा लिया है। अब आपको लेना है एक कपड़ा और, और उस कपड़े के ऊपर इसको रखना है कॉलर को इस तरह से। अब फ्रेंड्स जो मेन काम है इसमें जो है होती है ये वाली सिलाई। तो ये वाली सिलाई आपको कैसे लगानी है उसके लिए क्या करना है, आपको यहाँ से सिलाई शुरू करनी है। देखिए इस पॉइंट से सिलाई सिलाई आपको शुरू करनी है और सिलाई लगाते समय जिस चीज़ का ध्यान रखना है फ्रेंड्स, आपको सिलाई बिल्कुल भी पेस्टिंग के ऊपर नहीं नहीं आनी चाहिए, बिल्कुल जड़ में इसकी सिलाई आनी चाहिए इस तरह से, जैसे मैं मार्क कर रहा हूँ पेस्टिंग के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए। और आपको सिलाई लगाते समय बस इस इस चीज़ का ध्यान रखना है, ये सिलाई लगेगी कैसे, ये आइए मैं दिखाता हूँ आपको मशीन पर।
तो फ्रेंड्स अब देखिए सिलाई मैं कैसे लगाऊंगा, आपको दोबारा बताता हूँ। इसको मैंने रखना है इसके ऊपर और अब यहाँ से सिलाई स्टार्ट होगी जहाँ से इस कपड़े को मैंने फोल्ड करा है, ये देखिए। अब दोस्तों इस चीज़ को आप ध्यान से समझ लें, ये जो सिलाई मैंने लगाई है इस सिलाई का बहुत बड़ा रोल होता है दोस्तों। सिलाई देखिए जो मैंने लगाई है, सिलाई की स्टार्टिंग मैंने बिल्कुल जड़ से नहीं करी है। जो सिलाई की स्टार्टिंग करी है मैंने थोड़ा सा कपड़ा इधर छोड़ा, ये देखिए हल्का सा, और इसी प्रकार से जब इधर मैंने ख़त्म करी इधर भी थोड़ा सा मैंने कपड़ा छोड़ा है। एक्चुअली दोस्तों क्यों छोड़ा जाता है, इसके पीछे बहुत बड़ा कारण है। जब इसकी मैं बैन को लगाऊंगा तो आपको समझ आ जाएगा। फिलहाल इसकी आप कर लें इस तरह से कटिंग, ये देखिए। अब जहाँ जहाँ पर भी इसमें गोलाई है, गोलाई वाली जगह पे आपको हल्के हल्के कट लगाने हैं ताकि इसकी जो बैन है इस बैन को प्रॉपर शेप मिल सके। अगर आप ये कट नहीं लगाओगे तो इस बैन को बिल्कुल भी प्रॉपर शेप नहीं मिलेगी और ना ही आपका जो है गला ढंग से ये जो कॉलर वाला बन पाएगा। अब इस तरह से कटिंग करने के बाद अब इधर से भी आपको लगभग आधा इंच के करीब मार्जिन लेना है। ये मार्जिन दोस्तों इसलिए लेना है क्योंकि जब इस बैन को मैं अटैच करूँगा तो मेरे पास मार्जिन होगा तो ही तो अटैच करूँगा, इसलिए दोस्तों इस मार्जिन को आप आधा आधा इंच के करीब लें और इस तरह से करें कटिंग। कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स अब इसे हम करेंगे सीधा, ये देखिए इस तरह से। और सीधा करने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए ये जो बैन है, बैन का जो लुक आपको नज़र आने लग गया होगा। पेस्टिंग इसके अंदर ऑलरेडी लगा रखी है हमने और इधर से इसको मैंने पहले से प्रेस कर दिया था, इसलिए इधर हमें कुछ भी करने की ज़रूरत है नहीं। और ये देखिए यहाँ पे चाहें तो थोड़ी सी नाखून से प्रेस कर लें ताकि कपड़ा बिल्कुल अपनी जगह पर स्थिर हो जाए, हिले नहीं बिल्कुल भी। और ये देखिए इसी तरह से इधर नाखून से प्रेस कर ली मैंने, तो इस तरह से बिल्कुल गुलाई में ये जो बैन बन चुकी है। अब इस बैन को आपने इस तरह से करना है फोल्ड, ये देखिए फोल्ड करने के बाद अब आपको लगाना है बिल्कुल यहाँ पर एक कट। ये जो दोस्तों मैंने कट लगाया है, इस कट का मतलब होता है कि ये है जो इस बैन का सेंटर पॉइंट है। अब इस बैन को लगाना कैसा है, इसके लिए दोस्तों मैं आपको लेकर चलता हूँ काउंटर पर। तो दोस्तों ये देखिए बैन बन चुकी है। बैन लगाते समय आप देख सकते हो इधर से थोड़ा सा मैंने कपड़ा छोड़ा था और थोड़ा सा कपड़ा मैंने इधर भी छोड़ा था। एक्चुअली दोस्तों इसलिए छोड़ा जाता है ताकि हमें सिलाई लगाते समय अच्छी तरह से पकड़ मिल सके। अब इस बैन को लगाना कैसे, ये देखिए ये इसका जो है फ्रंट पार्ट है, ये पीछे वाला हिस्सा है। अब हमें पता है ये जो बैन बन चुकी है और ये बैन हमारी लगेगी ऐसे, यानी कि जो पेस्टिंग वाला हिस्सा है, फिनिशिंग वाला हिस्सा वो इस तरफ आएगा। तो बिल्कुल आसान तरीका है। ये देखिए जब आपको पता है ये ऐसे लगेगी तो बैन को ऐसे रखें और ये देखिए बैन में मैंने जो सेंटर में कट लगाया था इसी तरह आपको पीछे भी सेंटर में कट लगा लेना छोटा सा। ये देखिए मैंने कट लगा रखा है, कट से कट आपका मिलना चाहिए।
ये बैन है, इसको यूँ रखा और ये देखिए इस तरह से आप इसको पकड़ें, कट से कट को मिलना चाहिए आपका। और या तो आप पहले कट पे आपस में मिला के थोड़ी सी सिलाई लगा लें, या फिर आप चाहें तो डायरेक्ट भी सिलाई लगा सकते हो। ये देखिए जैसे इसको आपने यूँ पकड़ना है और यहाँ पे काफ़ी सारा घुमाव आता है, लेकिन जैसे जैसे आप सिलाई लगाते जाते हो सारा का सारा सारा का सारा जो घुमाव है एडजस्ट हो जाता है। आपको इस तरह से यहाँ से सिलाई को पकड़ना है। ये देखिए अब ये जो थोड़ा सा मैंने कपड़ा छोड़ा था यहाँ से पकड़ बनाने के लिए, ये देखिए इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ फोल्ड करें और यहाँ से जड़ से सिलाई शुरू करें। ये सिलाई लगेगी कैसे, आइए दिखाता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स दोबारा बता देता हूँ मैं आपको, ये है पेस्टिंग और इस सूट को मैंने रखा है, ये देखिए आप देख सकते हो इधर से सीधा है और इधर से ये उल्टा है और पेस्टिंग को आपने इस तरह से रखना है। वैसे तो जब आप पेस्टिंग बुक इसको बैन को जब सेट करते हो आपको अपने आप पता लग जाता है कि बैन आएगी कैसे, इसमें कोई समझने वाली ज़्यादा बात है नहीं। ये देखिए कट से कट मिलाना है आपको, ये बिल्कुल सेंटर से सेंटर मिल जाएगा इसका। इस तरह से आपको सिलाई लगानी है। अब बस आपको बिल्कुल सावधानीपूर्वक धीरे धीरे सिलाई लगानी है, कोई जल्दबाजी या फिर कोई हड़बड़ाहट आपको नहीं करनी, क्योंकि गले में गोलाई बहुत ज़्यादा होती है। इस तरह से जो चाइनीज़ कॉलर ये होते हैं तो थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन दोस्तों आप एक दो बार प्रयास करोगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। ये देखिए दोस्तों कट से कट बिल्कुल मिल रहा है, इसका मतलब बैन हमारी बिल्कुल सही जा रही है। दोस्तों ये जो थोड़ा सा मैंने छोड़ा था पॉइंट, अब आपको पता है ये पॉइंट इसलिए काम आता है। ये देखिए इसको थोड़ा सा इस अंदर की तरफ फोल्ड करें ताकि आपको गले इसको पकड़ने में आसानी रहे, मजबूती रहे और जड़ में सिलाई लग जाए। तो फ्रेंड्स बैन जो है लग चुकी है। अब आपको यहाँ पर जो थोड़ी बहुत गोलाई वाली जगह दिख रही है, यहाँ पर आप हल्के हल्के कट लगा दें ताकि सिलाई लगाते समय बिल्कुल भी इसमें कोई दिक्कत ना आए। ये देखिए अब ये जो धागे वगैरह सारे हैं इनके एक्स्ट्रा के धागों की कटिंग कर लें ताकि बाद में ये दिक्कत ना करें। और अब ये देखिए दोस्तों इसका मैं थोड़ा सा आपको लुक दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरह से ये सारा का सारा मार्जिन आपको अंदर की तरफ धकेल देना है और इधर से भी आप ये सारे मार्जिन को अंदर की तरफ धकेल दें। अब इसमें सिर्फ एक सिलाई रह गई है, वो जो एक सिलाई आपको लगानी है दोस्तों वो कैसे लगानी है, ये इस मार्जिन को अंदर की तरफ कर दिया। ये देखिए इसको मैं कर देता हूँ। और सिलाई आप कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हो, ज़रूरी नहीं कि यहीं से सिलाई स्टार्ट करनी है। तो इसकी जो सिलाई है दोस्तों मैं शुरू करूँगा बिल्कुल बीचों बीच यहाँ से, यानी कि ये देखिए बैन का जो पीछे वाला सिरा है यहाँ से सिलाई स्टार्ट करूँगा और यहीं पर लाके सिलाई को मैं ख़त्म करूँगा। देखें कैसे।
इस मार्जिन को दोस्तों आप कैंची की मदद से भी अंदर कर सकते हो, जैसे कि देखिए मैं आपको करके दिखा रहा हूँ, यहाँ से बिल्कुल फिनिशिंग आएगी। अगर आप मार्जिन कोई भी ज़रा सा भी कपड़ा बाहर की तरफ नहीं होना चाहिए, बस बिल्कुल फिनिशिंग से इसको आप आराम से इसको कपड़े को अंदर की तरफ धकेल दें, जैसे मैंने कर दिया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस सिलाई को मैंने यहाँ से शुरू करा था और यहीं पे ला के सिलाई को मैं कर रहा हूँ ख़त्म। और इसके बाद जितने भी धागे वागे हैं सारे के आप कर लें कटिंग, और लग चुकी है दोस्तों आपकी बहुत ही फिनिशिंग से बहुत ही प्यारे तरीके से जो है बैन लग चुकी है। अब दोस्तों इसका जो फाइनल लुक है वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, उसके बाद फिर इसको मैं आपको प्रेस करके लुक दिखाऊंगा इसका कैसा कैसा लुक इसका बनता है। तो ये हमारी जो बैन है लग चुकी है। अभी इसमें हम प्रेस कर लेंगे तो जो थोड़ी बहुत सलवटें हैं हल्की फुल्की सारी की सारी प्रेस से निकल जाएंगी। फिर इसका जो ज़बरदस्त लुक आने वाला है आप देख के इस कायल हो जाओगे। तो दोस्तों अभी इसको प्रेस करके मैं आपको फाइनल लुक दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो प्रेस इसकी मैंने कर ली है और इसका आप लुक देख सकते हो, बहुत ही ज़बरदस्त इसका लुक आ चुका है। और हमारी पेस्टिंग है जो बिल्कुल फिनिशिंग से इसके अंदर मैंने लगाई है, बैन ज़बरदस्त बन चुकी है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको चाइनीज़ कॉलर या फिर Round Collar Neck का तरीका बताया, कैसे कटिंग होती है और कैसे इसको लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.